नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं अच्छे से होंगे और आपकी पढ़ाई भी अच्छे से चल रही होगी। बच्चों, हम लोग कर रहे हैं Class-9 का संस्कृत और Class-9 की Sanskrit Vyakaran में ये है आपका समास। ठीक है, समास में तत्पुरुष समास हम लोग पढ़ चुके थे। आज ये जो करने वाले हैं तत्पुरुष समास के अन्य भेद, जो बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस तत्पुरुष समास के अन्य भेद में अन्यथा कुछ भी नहीं है, इसमें आपको बस जितने भी उदाहरण दिए गए हैं उसको याद कर लेना है। ठीक है, और ये कौन सा समास है ये याद कर लीजिए। और ऐसा कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि आपको बहुत ही इसके अंदर घुसना पड़ेगा, लेकिन बस इसके जितने उदाहरण हैं ये उदाहरणों से ही इसमें क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ठीक है, एक बार इसको पढ़ लिए पढ़ लेते हैं और फिर इसको याद करिएगा। चलिए, उक्त भेदों के अतिरिक्त तत्पुरुष समास के तीन भेद और होते हैं। ठीक, एक भेद हम अभी आपको और बताएंगे जिससे प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन आपकी बुक में तीन भेद दिखा है तो ठीक है, तीन भेद ही है, तीन भेद होते हैं। उपपद तत्पुरुष समास, इसके उत्तर पद में कोई क्रियावाचक शब्द है, शब्द होता है, इसलिए इस समास को उपपद <clears throat> उपपद कहते हैं। जब आप इसका विग्रह करेंगे तब आपको क्रिया मिलेगी, जैसे कि मर्मज्ञ, मर्म जानाति, मर्म को जानने वाला। ठीक है, चर्मकारः, चर्म करोति यानी चमार। ठीक, अब ये देखिए कंबलदह, कंबल देने वाला, कंबलम ददाति। प्रभाकरः, प्रभा प्रभाम करोति यानी कौन? सूर्य। तो मर्मज्ञ, चर्मकार, कमलदह और प्रभाकरः, आप कोई ट्रिक बनाइए या कुछ भी करिए, ये चार, दो या चार जो उदाहरण हैं इसको आप तो याद कर लीजिए कि ये कौन सा उदाहरण है, उपपद तत्पुरुष समास के उदाहरण हैं। मर्मज्ञ, मर्मज्ञ, चर्मकार, कमलदह और प्रभाकरः, ये जो क्वेश्चन, ये जो है आपके उदाहरण एकदम सेम टू सेम ऐसे ही पूछ लिया जाता है, कुछ अलग से बना के नहीं पूछता है, एकदम ऐसे ही पूछ लिया जाता है कि मर्मज्ञ, चर्मकार, कमलदह और प्रभाकर कौन सा समास है? उपपद तत्पुरुष समास है। <coughs> सॉरी, अभी देखिए नए तत्पुरुष समास, अब आता है आपका नए तत्पुरुष समास। इसके ऊपर पद, इसके सॉरी पूर्व पद में निषेधार्थक अ या अन शब्द का प्रयोग होता है। इसके पूर्व पद, पूर्व पद समझ रहे हैं ना, ये वाला पद, इसके पूर्व पद में निषेधार्थक अ या अन शब्द का प्रयोग होता है, जैसे अब्राह्मण। ठीक, अब्राह्मण जब आप इसका विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा? न ब्राह्मण, और विग्रह भी ऐसे ही होगा। अनश्व, अनश्वः, न अश्वः, अनुचितः न उचितः। ठीक, जो ब्राह्मण न हो, जो घोड़ा न हो, जो उचित न हो, उसे हम क्या बोलेंगे? नए तत्पुरुष समास बोलेंगे। इसमें आप दो उदाहरण और जो है ऐड कर लीजिए, नए तत्पुरुष समास में ही लिख लीजिएगा। एक हो गया आपका अनर्थ, क्या है? <clears throat> अनर्थ, ये भी पूछ सकता है, न अर्थ, ठीक है, और अमोघ, और क्या है? अमोघ। अमोघ क्या हो जाएगा? न मोघ। ये पांच नए तत्पुरुष समास में आप याद रख लीजिए। ठीक, जो आपकी सिर्फ बुक में ही नहीं, आगे आने वाली क्लासेस में, आगे आने वाली प्रतियोगिताओं में भी महत्वपूर्ण है। इस वजह से ये पांच नए तत्पुरुष समास के उदाहरण आप याद कर लीजिए। जिस पद के साथ नए समास किया जाता है उस पद का आदि अक्षर अ हो तो नए समास में अ के आगे अन जोड़ दिया जाता है, जैसे अनश्वः। ठीक है, क्या हो जाएगा? अनश्वः। अब देखिए अलुक तत्पुरुष समास। अलुक तत्पुरुष समास, इस समास में पूर्व पद की विभक्ति का लोप नहीं होता। विभक्ति का लोप न होने के कारण इसका नाम अलुक समास होता है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि विभक्ति का लोप नहीं होता है। हाँ, तो आप इसको याद कर लीजिए कौन कौन से हो जाएंगे आपके। ये चार हैं, परस्मय पदम, आत्मनेपदम, वाचस्पति, युधिष्ठिरः। परस्मय पदम को परस्मय पदम ही बोलते हैं, आत्मनेपदम को आत्मनेपद, वाचस्पति को वाचा और युधिष्ठिर को युधिष्ठिरः, जो युद्ध में स्थिर हो। ठीक है, दूसरे के लिए पद परस्मय पद, अपने लिए पद आत्मनेपद, और बृहस्पति, बृहस्पति वाचस्पति को क्या बोलते हैं? बृहस्पति। तो इसमें जो है विग, जो विग्रह है वो विग्रह सेम वैसे ही लिखा ही जाता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? अलुक तत्पुरुष समास बोलते हैं। ठीक है, तो ये आप चार अलुक तत्पुरुष समास में आप याद कर लीजिए। ठीक है, तो आपके कौन कौन से हो गए? नए तत्पुरुष, उपपद तत्पुरुष और अलुक तत्पुरुष समास। और ये और आपके चार उदाहरण और आप और नोट कर लीजिए। कुपुत्र, सुदेश, कुपुरुष, कुपुरुष और प्रचार्यः।
ठीक है, ये चार ये चार उदाहरण जो है आपके क्या है, गति तत्पुरुष समास है। क्या है? गति तत्पुरुष समास है। ठीक है, और कुपुत्र, सुदेश, कुपुरुष और प्राचार्य। ये कुपुत्र का क्या हो जाएगा? कुत्सित पुत्र, कुपुत्र कुत्सित पुत्र। सुदेश का विग्रह क्या बनेगा आपका? सुंदर देशः। और कुपुरुष का कुत्सित पुरुषः। प्राचार्य क्या हो जाएगा? प्रगतः आचार्यः। प्राचार्य क्या हो जाएगा? प्रगतः आचार्यः। एक बार फिर से आप विग्रह मैं बोल रही हूँ लिख लीजिए। कुपुरुष का क्या होगा? कुत्सित पुत्र। सुदेश का हो जाएगा सुंदर देशः, कुपुरुष का कुत्सित पुरुषः और प्राचार्य का प्रा प्रगतः आचार्यः। ये चार उदाहरण जो है ये गति तत्पुरुष समास में आते हैं। ठीक, तो आपने पढ़ा आज नए तत्पुरुष समास, उपपद तत्पुरुष समास, अलुक तत्पुरुष समास और एक गति तत्पुरुष समास। ये चारों चारों तत्पुरुष समास आप अपनी कॉपी पे नोट आउट कर लीजिए और इसकी जो उदाहरण है उसको आप याद कर लीजिए, जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। तो और इसकी जो अभ्यास है उसको हम लोग करेंगे अगले वीडियो में। तब तक आप प्रैक्टिस करिए। मिलते हैं अगले वीडियो में अभ्यास के साथ में, और फिर उसके बाद हम लोग आगे का समास भी देखेंगे, कर्मधारय समास। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और जो न समझ में आए उसको कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर पूछिएगा। और अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो उसको लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर कर दीजिए। नमस्कार।